वेलकम टू नेक्सवी टीवी कैसे हैं आप सभी लोग आज इस वीडियो में मैं बेल के पत्तों के फाइदे के बारे में आपसे बात करूँगी बेल यानि कि एपल वूड ये तो आपने खाया ही होगा पर आपको पता है इसकी पत्तियों के भी बड़े फाइडे होते हैं अब ऐसे ही थोड़ी ना बेल के पत्तों को शिवजी को चड़ाया जाता है अब अगर चड़ाया जाता है चाहे वो शिवरातरी हो या सावन के महीने में हो पर कोई तो कारण होगा कि इस बेल के पत्ते की कुछ तो इंपोर्टेंस होगी तबी तो भगवानशिप को वीच रहा जाता है तो इसका जो हेल्थ बेनिफिट है कि हमारे लिए ये किस तरीके से काम करती है शरीर को अच्छा रखने में वो हम आज इस वीडियो में जानेंगे तो प्लीज पुरा वीडियो जरूर देखिएगा तो ज जानते हैं सबसे पहला हेल्थ बेनिफिट वो है एनीमिया और पीलिया में बेल के पत्तों का रस हमारे काम आता है जैसे कि आप 20-30 ml यानिकि दो चम्मच मान के चलिए दो चम्मच आपको बेल के पत्तों का रस लेना है उसमें थोड़ा सा कालिमेच पावडर मिलाना है और आप जब लेंगे तो आपको पीलिया में जो एनीमिया जैसी प्रॉबलम होती है खून की कमी की जो दिकत होती है वो सब इस बेल के पत्ते के रस को लेने से ठीक हो जाएगा उसी तरीके से बेल के पत्ते का रस जो है वो मदुमे यानि कि डाइबिटीज पेशेंट्स के लि आपकी जो शुगर की प्रॉबलम है जो मदुमे डाइबिटीज की दिकत है वो कंट्रोल होने लगेगी अब इसका नेक्स्ट फायदा है अगर आप पेचिस से परिशान है या लूज मोशन्स आपको प्रॉबलम है दस त्यानी की आपको दिकत हो रही है बहुत जादा बार आप बार मोशन्स आ रहे हैं तो उसके लिए आप इसका पत्य का अगर आप काड़ा बना करके भी पीएंगे तो उसमें भी आपको बड़ा फायदा होगा कहने का सेंस ये है कि आपको बेल के कुछ पत्ते दो से चार पत्ते लेने हैं पानी में थोड़े से पानी में उसको खुलाना है और थोड़े से अद्रक का टुकड़ा भी आप डाल लीजिए और उसके बाद इस पानी को पीजिए तो आप देखेंगे कि आपका जो लूज मोशन है वो कंट्रोल हो जाएगा परसे ही एक और फायदा जो बेल की पत्तो का है वो है बुखार में आपको अराम देगा यानि कि अगर आप बेल के पत्ते को थोड़ा सा पीस लें उसमें थोड़ा सा गुड़ मिक्स करके चुटी चुटी गोलिया बना लें उस गोली को आप सुबह शाम लेंगे तो इससे आ अब एक और फायदा वो है जैसे किसी के पेट में कीड़े पढ़ जाते हैं या फिर आतों में कीड़े पढ़ जाते हैं तो उसके लिए आप बेल के पत्तो के रस में थोड़ी सी अजवाइन मिला करके जब खाएंगे तो इससे आपके जो पेट के कीड़े हैं वो चले जुखाम बुखार जो कमन कोल्ड हो जाता है उसमें अगर आप बेल के पत्तो के रस को लेंगे और उसमें थोड़ा सा शेहद मिला दे और उसे आप लेंगे तो उससे आपका जो सरदी जुखाम बुखार है वो ठीक हो जाएगा लेकिन याद रखेगा एक से दो चम्मत इस बेल का और उसके बाद उसको मुह में रखके चबाने और इसे चबाने से आपका जो मुह का चालर है वो जल्द ही ठीक हो जाएगा अब इसका नेक्स्ट फायदा है आपके इंडाइजेशन की प्रॉब्लम में यानि की बदहजमी यानि की खाना खाने के बाद जब खाना प प्रॉब्लम में फायदा होगा अब इसका एक और बहतरीन फायदा है जिसे कभी आपको किसी मद मुठी ने काट लिया चीटे ने काट लिया तो ऐसी सिचुएशन में अगर आपको बेल का पत्ता मिल जाता है तो आप उसका रस उस पे जब लगाएंगे तो उससे आपको द आप अपने डॉक्टर से जरूर कंसर्ड करिए और साथ में कॉंटिटी का हमेशा ध्यान रखिए कभी भी कोई चीज बहुत जादा मात्रा में नहीं लेनी होती है तो आज के लिए बस इतना ही ठैंक्स फो वाचिंग और हां वीडियो को शेयर करना लाइक करना और प्लीज आपको कैसी लगी कमेंट जरूर करिएगा